हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। तो आज की जो रीडिंग है candle wax reading हम लोग <laughs> सॉरी करने वाले हैं। और candle wax reading में हम लोग पूरी तरीके से देखेंगे कि आपके जो पार्टनर हैं वो आपके बारे में क्या कुछ सोच रहे हैं, ठीक है। <coughs> सॉरी, ओके, रीडिंग का टॉपिक यही है। सो ध्यान रखिएगा कि जनरल रीडिंग है, कलेक्टिव रीडिंग है, इस बात का पूरा ख्याल रखना है। और जो लोग भी मुझसे पर्सनल टैरो कार्ड रीडिंग या कुंडली रीडिंग लेना चाहते हैं ज़रूर कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। नंबर दिया गया है स्क्रीन पे, नंबर दिख रहा है आपको, इस नंबर पे कांटेक्ट कीजिए। वहाँ पे जो भी आपको रीडिंग से रिलेटेड जानकारी चाहिए या फिर रेमेडी से रिलेटेड जानकारी चाहिए तो आप वहाँ से कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। और ये रीडिंग एक जनरल रीडिंग होती है यूट्यूब पे, ठीक है। और रूही की रसोई चैनल से आप लोग जुड़े हैं, thank you thank you thank you so much. Ruhi की रसोई से चैनल से आप जुड़ चुके हैं कुछ लोग, कुछ लोग नहीं, सिर्फ दो लोग जुड़े हैं जो कि चैनल को देख नहीं रहे हैं, बहुत सारे लोग आप लोग, है ना। तो चूँकि वीडियोस भी नहीं आ रही है क्योंकि मेरा जो है ना सेटअप पूरा चेंज हुआ है, उसकी वजह से मैं भी इधर उधर हुई हूँ। <laughs> और आज जो जुड़े हैं अनीता और अनसुईया, ओके, कुसुम, वर्षा और दीक्षा, ओके, श्रेयस, श्रेयस, ओके। सो ये लोग मुझसे जुड़े हैं क्योंकि वीडियोस उस पर नहीं आ रही हैं अभी फ़िलहाल क्योंकि मैं बिज़ी हूँ। पूरा अभी घर मेरा सेट हुआ नहीं है <laughs> ठीक है। तो फ़िलहाल आप उस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए उन लोग उस वीडियो को भी, अच्छा लगता है। <laughs> चलिए हम रीडिंग पे फोकस करते हैं। थोड़ा सा रिलैक्स कीजिए आप अपने आप को, आंखें बंद कीजिए, चार से पाँच गहरी लंबी सांस लीजिए और बहुत अपने आप को एकदम से शांत करके तब ये रीडिंग देखना है, ठीक है। चलिए आप अपने आप को शांत कीजिए, तब तक मैं ये आ, जो है कैंडल को लाइट करती हूँ। ओके, ओके, सो, uh, मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है, सबसे पहले तो आपके पार्टनर बहुत स्लो हैं, बहुत ज़्यादा स्लो, ठीक है, बहुत ज़्यादा स्लोली स्लोली ये जो पर्सन है आपके, अ, जो है काम करते हैं, कोई भी काम बहुत स्लोली स्लोली करते हैं, बहुत ही स्लोली स्लोली करके जो है ना ये पर्सन काम करके, और एक जो होता है ना कि कोई भी एक्शन लेना होता है या डिसीज़न लेना होता है तो इनका आप बहुत स्लोली स्लोली देखते होगे काम, ठीक है। आपके पार्टनर की एनर्जी में ये भी देख पा रही हूँ कि आपके पार्टनर दिल खोल के बातें नहीं करते हैं, दिल खोल के बातें नहीं कर रहे हैं। और मुझे यहाँ पे पिंक कलर दिखाई दे रहा है, पिंक। आपके घर के कर्टन जो है वो पिंक कलर का हो सकता है। बेडशीट भी मुझे पिंक कलर की दिखाई दे रही है कि कुछ लोग बैठे हुए हैं बेड पे और वो पिंक बेडशीट है, ठीक है, कुछ ऐसा मुझे विजुअलाइज हो रहा है, एकदम से मैं देख पा रही हूँ। मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है कि आप ना अपने पर्सन के लिए कुछ अफर्मेशंस भी बोलते हो, नाइट के टाइम में सोने से पहले कुछ अफर्मेशंस बोलते हो। आपके पार्टनर आपके लिए कोई एक्शन ले नहीं रहे हैं, डिसीज़न नहीं ले रहे हैं। आपका मन यहाँ पे परेशान दिख रहा है मुझे, आपका मन टोटली मुझे परेशान दिखाई दे रहा है। और आपके पार्टनर एकदम से जो है आपको लगता है कि इनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, आपके साथ आए ना आए, आपसे बात करे ना करे, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। आपको अपने पार्टनर के लिए ऐसा फील हो रहा है ना कि यार आ, मतलब इसके साथ तो मेरी ज़िंदगी तो ख़राब हो गई है, या आ, मतलब इसके साथ मेरी ज़िंदगी ऐसे ही क्यों रहती है। आपके पार्टनर जो है ना आपके लिए कोई जब डिसीज़न या कोई एक्शन नहीं ले रहा है ना, तो आपके मन में अजीब अजीब ख्याल आ रहे हैं अपने पार्टनर के लिए। मुझे ऐसा भी दिख रहा है जैसे कि आपके पार्टनर आपके लिए एक बहुत ही प्यार से, बहुत ही जो है एक होता है ना जैसे कि प्यार से इमोशन इमोशनल होकर के बहुत ही ज़्यादा है ना और रहना, वो वो मुझे दिखाई दे रहा है कि आपके पार्टनर को वो प्यार मोहब्बत वाली फीलिंग्स इमोशंस मुझे दिखाई देते हैं, ठीक है। आपके पार्टनर की एनर्जी मुझे यही दिखाई दे रही है जैसे कि आपके पार्टनर ना काफ़ी ज़्यादा एक जो होता है ना कि सोच करके समझ करके बात करना, आपके पार्टनर की एनर्जी ये दिखाई दे रही है कि आपके पार्टनर सोचते हुए दिखाई दे रहे हैं कि मैं एक घुटन सी महसूस हो रही है आपके पार्टनर को कि मैं अपनी फीलिंग्स में अपने इमोशंस को कैसे बताऊं। मुझे लगता है कि हाल ही में आपने अपने पार्टनर को डोज दिया है, मतलब कि काफ़ी कुछ बोला है कि यार तुम डिसीज़न नहीं लेते हो, तुम कोई एक्शन नहीं लेते हो, तुम क्लियर होके बातें नहीं करते हो, तुम बातें करोगे तब तो मैं कुछ करूँगा या करूँगी, है ना।
कुछ मुझे दिख रहा है आपका, कुछ कुछ आप आप भी अपने आप से थोड़ा सा भाग रहे हो इस रिश्ते से, पता नहीं क्यों आप भी मुझे भागते हुए दिखाई दे रहे हो। ऐसा लग रहा है कि आप पहले जाने की बहुत ज़्यादा चाहत थी, लेकिन अभी फ़िलहाल मैं देख रही हूँ कि आप भी अपने आप को ब्रेक लगा रहे हो कि नहीं नहीं तुम्हारी तरफ से ज़्यादा चाहत है, अपने आप को ब्रेक करो, अपने आप को रोक के रखो, है ना। तो यहाँ पे मुझे दिख रहा है कि यस आप उनके पीछे पीछे नहीं भागना चाहते हो अभी फ़िलहाल, अभी फ़िलहाल की मैं एनर्जी बता रही हूँ। आपके पार्टनर अभी हाल फ़िलहाल में मुझे दिख रहा है कि इन्होंने सोचा था आपको जैसे कि आकर के मिलने का, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे जो है ना इनकी सेक्सुअल फीलिंग्स काफ़ी ज़्यादा हैं, ठीक है। आपके पार्टनर के अंदर सेक्सुअल फीलिंग्स काफ़ी ज़्यादा हैं, सेक्सुअल डिज़ायर्स काफ़ी ज़्यादा हैं आपको लेकर के, और बहुत मन हो रहा है आपके पार्टनर का अभी फ़िलहाल। मैं देख पा रही हूँ कि आपके पार्टनर का मन काफ़ी ज़्यादा हो रहा है आपके साथ इंटीमेसी का, आपके साथ जो है एक तरीके का जो कहते हैं ना कि यार बहुत टाइम हो गया और इस तरीके से बिना मिले और बिना कनेक्ट हुए ऐसे कैसे चल सकता है, इतना टाइम मैं नहीं रह सकता। आपके पार्टनर को वो थोड़ी सी बेचैनी होती हुई दिखाई दे रही है। एक चीज़ मैं देख रही हूँ आपके पार्टनर के अंदर कि आपके पार्टनर ना ऐसे I love you आपको बोलने में बड़ा शर्माते हैं, बहुत शर्माते होंगे ये पर्सन। और जब फिज़िकल होने की बात होती है ना, ये पर्सन को शर्म कहाँ जाता है ये पर्सन को नहीं पता है, ठीक है। यानी कि फ़िज़िकली जो है ये पर्सन जो है उस तरीके की बातें करने के लिए इस पर्सन के पास कहाँ से वैसी हिम्मत आ जाती है और कहाँ से वो पर्सन के शब्द निकलते हैं, आप भी देख करके चौंक चौंक जाते हो, ठीक है। क्योंकि मुझे दिख रहा है कि आपके पार्टनर को सेक्सुअल बातें करना ज़्यादा पसंद है, ठीक। आपके पार्टनर की एनर्जी मुझे क्लियर दिखाई दे रही है कि आपके पार्टनर को ज़्यादा पसंद है सेक्सुअल बातें करना। आपके पार्टनर लाइफ में ना बहुत अच्छे तरीके से ये पर्सन जीना चाहते हैं, बहुत अच्छे तरीके से ये पर्सन देखना चाहते हैं। मुझे जहाँ तक दिख रहा है कि आपके पार्टनर को ना आपसे इतनी ज़्यादा मोहब्बत है, इतना ज़्यादा मोहब्बत है आपके पार्टनर को कि मतलब कि वो मोहब्बत भुला नहीं सकते हैं ये पर्सन, वो मोहब्बत ख़त्म नहीं हो सकती ये पर्सन की, ठीक है। मुझे जहाँ तक दिख रहा है कि आपके पार्टनर को आपसे बहुत ज़्यादा मोहब्बत है, आपसे बहुत ज़्यादा ये पर्सन प्यार करते हैं और प्यार इमोशंस है ना, ये चीज़ें मुझे इनकी नॉर्मल दिखाई दे रही है क्योंकि इनको लगता है कि आप इनके फीलिंग्स को, आप इनके इमोशंस को समझते हैं, ठीक है। मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है।
मुझे यहाँ पे ये भी दिख रहा है जैसे कि आपके पार्टनर को ना आपसे बहुत प्यार है, बहुत ज़्यादा प्यार है। और एक होता है ना जैसे कि खुल के नहीं बोलना, इनके मन में कोई डाउट भी है आपको लेकर के, तो वो डाउट भी ये पर्सन खुल के नहीं बोल रहे हैं कि इनको प्रॉब्लम क्या है। आप जानने की चाहत भी रख रहे हो कि यार प्रॉब्लम क्या है ये तो बताओ कम से कम मुझे, ताकि मैं उस, अगर वो प्रॉब्लम सुधारने लायक होगी तो वो प्रॉब्लम मैं सुधार पाऊँगी, है ना। तो यहाँ पे थोड़ा सा मुझे दिख रहा है कि आपके पार्टनर थोड़ा सा उन सारी बातों को भी इग्नोर करते हुए दिखाई दे रहे हैं कि नहीं, है ना, मतलब अपने आप को जो है एक, एक हाइड करने वाली जो चाहत होती है ना, वो एनर्जी भी मुझे दिखाई दे रही है कि ये पर्सन अपने फीलिंग्स को, अपने इमोशंस को काफ़ी ज़्यादा हाइड करते हैं, ठीक है। और अपने जो यही है कि हाइड करने वाली जो एनर्जी है ना इनकी ज़्यादा है। आपके पार्टनर को आपकी याद बहुत आ रही है अभी फ़िलहाल, और फ़िलहाल ये पर्सन थोड़ा सा जो होता है ना कि डिसीज़न, डिसीज़न बनाना चाह रहे हैं। मुझे जहाँ तक दिख रहा है कि डिसीज़न को लेकर के ये पर्सन काफ़ी कुछ सोच रहे हैं, क्योंकि आपने भी इनको बोल दिया है कि देखो इस तरीके से तो बिल्कुल भी नहीं चलने वाला है, ये टाइम पास या आना जाना मेरे साथ मत गेम खेलो, ठीक है। तो यहाँ पे दिख रहा है कि आपने कुछ अपने पार्टनर को रूडली बोल दिया है, जिसकी वजह से आपके पार्टनर को यहाँ पे बुरा लग गया है। बुरा लगने वाली बात आपने इनको बोल दी है, इनको बुरा लगने वाली है सब बात तो आपने <coughs> सही <coughs> सॉरी बात तो आपने सही बोली है, बट आपके पार्टनर को ना बुरी लग गई है, आपके पार्टनर को वो बात बुरी लग गई है, उनके दिल के ऊपर लग गया है कि अरे यार उसने मुझे ऐसा बोल दिया, ऐसे कैसे बोल दिया, उसकी हिम्मत कैसे हुई मुझे ऐसे बोलने की, है ना। ये जो है ना आपके पार्टनर के अंदर का रूट सॉरी <laughs> एटीट्यूड मुझे दिखाई दे रहा है और रूट दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि आ, इनके मन से अगर आप नहीं चलोगे ना तो आप इनके लिए बुरे हो, आप इनके लिए अच्छे नहीं हो, ठीक है। इनके मन से अगर बातें, दिल की बातें अगर नहीं बोली है ना, जो ये पर्सन चाहते हैं, और अगर आपने इनकी बात नहीं मानी तब तो आप बुरे हो, अगर आप इनकी बात मान जाओ तो आप इनके लिए अच्छे हो, ठीक। तो वही बात है कि आपके पार्टनर को ना इस बात से काफ़ी तकलीफ़ हो रही है, इस बात से काफ़ी ज़्यादा तकलीफ़ हो रही है कि आप इनसे बहुत सारी बातें छुपाने लगे हो, आप इनसे आप खुल के बातें नहीं कर रहे हो, और आप जो चाहते हो है ना वो बताते नहीं हो, और बताते हो तो वो ये पर्सन कर नहीं पाते हैं या दे नहीं पाते हैं, ठीक है। तो वो एनर्जी भी दिखाई दे रही है आपके पार्टनर के अंदर।
आपके पार्टनर को आ, मैं देख पा रही हूँ कि आपके पार्टनर को ना काफ़ी एक खालीपन, काफ़ी एक जो होता ना कि उदास है ना, उदास उदास वो एनर्जी भी दिखाई दे रही है आपके पार्टनर को। उदासीपन दिखाई दे रहा है आपके पार्टनर को। आपके पार्टनर को जो होता है ना, कहते हैं ना कि जो मेन होता है कि वो खालीपन और वो उदास है ना, उदास चेहरा देख करके आपके पार्टनर का मन थोड़ा सा हो रहा है कि मैं का क्या करूँ, मैं कुछ नहीं कर सकता, मैं एक्शन नहीं ले सकता, मैं डिसीज़न नहीं ले सकता, मैं अपनी बातों को रख नहीं सकता, ठीक है। आपके पार्टनर का मन काफ़ी ज़्यादा अभी परेशान है। आपके पार्टनर ना सोच तो रहे हैं कि मैं अपने परेशान मन को मैं कैसे सही करूँ, मैं अपने परेशान मन को कैसे सही कर सकता हूँ, ठीक है। तो ये एनर्जी भी मुझे दिखाई दे रही है आपके पार्टनर के अंदर, ठीक है। आपके पार्टनर के अंदर मुझे क्लियरली दिख रहा है कि आपके पार्टनर को लग रहा है कि आपके पार्टनर को लग रहा है कि जैसे कि जो फीलिंग है या जो सिचुएशन है ना वो वो कैसी है या कैसी नहीं है। मतलब एक होता है ना जैसे कि आपके पार्टनर को आपकी तरफ जो है ना एक जो जो रिलेशनशिप है ना उसको सही करने में काफ़ी वक्त लगेगा और ये उतना एफर्ट नहीं डाल सकते हैं या उतना ज़्यादा जो है एक होता है ना जैसे कि मेहनत करना है ना, तो वो इतना मेहनत नहीं कर सकते हैं क्योंकि इनको इनकी फैमिली की मर्ज़ी से ही शादी करनी है। इनकी फैमिली अगर कहेगी कि हाँ ठीक है लड़का या लड़की जो भी है वो मुझे पसंद है, तुम शादी कर सकते हो, तो आपके पार्टनर की हामी होगी यहाँ पे। और अगर इनकी फैमिली ने बोल दिया कि नहीं शादी नहीं करो, तो यहाँ पे ये पर्सन शादी नहीं करेंगे। मुझे जहाँ तक दिख रहा है कि ये पर्सन की फीलिंग ऐसी है। आपके पार्टनर काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस इसलिए भी फील कर रहे हैं क्योंकि कहीं ना कहीं आपके पार्टनर को ये एहसास हो चुका है कि आप और ये है ना, इनका जो इनकी जो तकलीफ़ें हैं ना वो ख़त्म नहीं होने वाली है, आपकी और इनकी तकलीफ़ें, ठीक है। तो मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है कि आपके पार्टनर को अंदर ही अंदर ये फील हो चुका है और आपके पार्टनर अंदर ही अंदर ये एहसास करके थोड़ा सा अपने आप को एक जो होता है ना कि रास्ते मोड़ लेना है ना, वो रास्ते मोड़ने के बारे में भी सोचते हुए दिखाई दे रहे हैं क्योंकि आप नहीं मानोगे, आप इस रिश्ते के लिए नहीं मानोगे तो ये पर्सन के पास और कोई चारा नहीं है। ये पर्सन अपने आप को जो है मूव ऑन करने के लिए जो है तैयार करेंगे क्योंकि यहाँ पे दिख रहा है कि ये पर्सन कुछ और चाहते हैं, आप कुछ और चाहते हो। मुझे जहाँ तक दिख रहा है कि दोनों की जिद में जो है ना ये रिलेशनशिप ख़राब हो जाएगा, ठीक है। और आप दोनों की चाहत पूरी नहीं हो पाएगी, आप दोनों एक दूसरे को सॉरी आप दोनों एक दूसरे को संतुष्ट नहीं कर पाओगे, ठीक है। और इसकी वजह से ये रिलेशनशिप टूटता हुआ, ख़त्म होता हुआ मुझे दिखाई दे रहा है, ठीक। मुझे ऐसा फील हो रहा है कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में जो भी रिश्ता है, जैसा भी रिश्ता है, कहीं ना कहीं ये रिश्ते जो है ना इस कगार पे आके खड़े हैं कि ये रिश्ते कभी भी टूट सकते हैं और कभी भी आप दोनों के बीच में जो है वो एक जो है ना गैप आ सकता है। ठीक, मुझे ऐसा फील हो रहा है, ऐसा दिख रहा है कि यस आप दोनों के बीच में वो गैप आ सकता है, क्योंकि यहाँ पे चांसेस कुछ ऐसे ही दिखाई दे रहे हैं, चांसेस कुछ ऐसे दिख रहे हैं कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में है ना रिलेशनशिप कैसे बनता है और आ, कैसे आगे बढ़ता है। ठीक, बहुत सारे लोग हैं जो कि नज़र लगाने के लिए ऑलरेडी बैठे हुए हैं। ठीक, तो ओवरऑल रीडिंग में मुझे यही दिख रहा है आपकी एनर्जी में। तो चलिए फिर करते हैं रीडिंग को ख़त्म और मिलेंगे अब हम अगली रीडिंग में, तब तक के लिए बाय बाय।